हेलो गाइस कैसो आपसे भी लोग आई होप कि आपसे भी लोग अच्छे होंगे तो गाइस आज हम करने वाले स्नैपसीड मेन्यू अमेजिंग डाक सीबी कलर इफेक्ट फोटो एडिटिंग तो गैस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरू कर देना और सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को तो गैस सबसे पहले हम फोटो को सेयर कर लेंगे स्नैपसीड एप में यहां से स्नैपसीड में सेय और यहां पर विंटेज में जाएंगे और यहां पर हम लोग नाइन नंबर का इफेक्ट सेलेक्ट करेंगे नाइन नंबर का इफेक्ट सेलेक्ट करने के बाद हम लोग यहां से उसकी सेचुरेशन को डाउन कर लेंगे तो गैस यहां पर स्टाइल स्ट्रेंड को हम थोड़ वैसा ही रखेंगे brightness को और weakness trend को यहां पर थोड़ा सा बढ़ाएंगे 35 प्लस तक अब जाएंगे हम edit menu में और यहां पर vintage select करेंगे और guys erase करने के लिए हम लोग यहां पर effect को 0 तक कर लेंगे और model के उपर से हम लोग erase कर लेंगे तो guys यहां पर हम erase कर लेंगे कुछ इस तरह से और guys हमें hair के उपर erase नहीं करना है तो guys यहां पर मैं fast fast erase कर लूँगा तो guys हमारा erase हो चुका है तो अभी यहां से कर लेंगे done अब हम फिर से जाएंगे menu में और यहां पर hdr skip select करेंगे और उसमें strong effect select करना है हमें तो filter strength को यहां पर हम थोड़ा सा डाउन करेंगे और brightness को भी थोड़ा सा डाउन करेंगे और saturation को भी यहां पर हम थोड़ा सा डाउन करेंगे और brightness filter strength को यहां पर हम रखेंगे प्लस 40 डग और उसके बाद नम यहां से कर लेंगे डन और जाएंगे फिर से एडिट मेनू में और यहां से SDIR सकेप्स से करेंगे तो ज़़ंड यहां पर हम लोग फिर से एरेस कर लेंगे model के उपर जो effect लगा है उसे और guys यहाँ पर हमें hair के उपर भी erase करना है तो guys यहाँ पर मैं fast fast erase कर लूँगा तो guys जब आप erase करोगे तो snap switch में थोड़ा zoom करके erase करने के कोसिस कीजिए टाकि आपका erase अच्छी तरह से हो सके तो guys अब हम लोग यहाँ से कर लेंगे done अब हमें फिर से जाना है menu में और यहाँ पर portrait effect सेलेक करेंगे और यहाँ पर combo one effect सेलेक करना है हमें फिर spotlight को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और skin smoothing को भी थोड़ा सा बढ़ा लेंगे आई क्लेरीटी को भी यहां पर थोड़ा सा बढ़ा लिना हमें तो गाई उसके बाद हम लोग यहां से कर लेंगे दन फिर से जाएंगे मैनू में यहां पर डीटेल स्टूल सेलेक करेंगे और स्टक्चर को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे और sharpening को भी थोड़ा सा बढ़ा लेंगे उसके बाद यहां से कर लेंगे दन फिर से जाना हमें menu में और यहां पर double expose सिलेक करेंगे और यहां पर एक red light 15 को add करेंगे और उसे यहां उपर की side set कर लेंगे और उसका effect यहां पर हम lightened effect सिलेक करेंगे और उसकी opacity को हम थोड़ी से down कर लेंगे यहां पर और उसे कुछ इस तरह से उपर की side set कर लेंगे तो guys हमारी png set हो चुकी है अब जाएंगे फिर से menu में यहां पर selective tool select करना है हमें और face को select करना है और saturation को यहां पर थोड़ा से down कर लेना है और brightness को यहां पर हम जैसा अब ऐसा ही रखेंगे और structure को यहां पर हम थोड़ा सा minus करेंगे और यहां से कर लेंगे done और photo को भी कर लेंगे save